ब्याजव चक्रविद्धी ब्याज Interest and Compound Interest सुधीर ने कार खरीदने के लिए अजैसे 2 लाख रुपए 8 प्रतीशत वार्षिक दर्से 4 वर्ष के लिए उधार लिए शर्त यह थी कि प्रतेक वर्ष के अंत में उस वर्ष का ब्याज जमा करना होगा पहले वर्ष उसे ब्याज के 16,000 रुपए जमा कराने थे लेकिन किसी कारण से वह यह राशी नहीं जमा करा पाया अगले वर्ष वह बकाया राशी वह इस वर्ष का ब्याज जमा करने के लिए अजै के पास गया अजै ने सुधीर से कहा तुम्हें दोनों वर्ष का ब्याज मिलाकर 33,280 रुपए देने होंगे सुधीर ने कहा कि दो वर्ष का ब्याज मिलाकर 16,000 धन 16,000 बराबर 32,000 रुपए होते हैं अजै ने कहा हम आप से कोई अतिरिक्त रुपए नहीं ले रहे हैं यह तो पिछले साल नहीं चुकाए गए ब्याज पर ब्याज है यह चक्रविद्धी ब्याज कहलाता है